तो हेलो गाइस, स्टार्ट करते हैं आगे का जो अभी तक हमारा बचा है। अभी तक हम लोगों ने सारा का सारा काम कर चुके हैं। तो मैं यहाँ पे अगर इसे सबमिट करता हूँ तो हमारा ये डेटा शो हो जा रहा है, यहाँ पे अभी आ जाएगा हमारा ये डेटा स्क्रैप किया और सारा का सारा डेटा आ गया हमारे पास, एकदम अच्छे से डेटा आया। तो अब हम लोग को क्या करना है, ये एच टी एम एल पे हम लोग क्लिक करें इन सब पे तो ये सब डिसेबल्ड हो जाए पहली बात, और इसके बाद जो इसके बाद डेटा है वो सब हमारा डेटा पहुँच जाए। तो आते हैं पहले इन पे काम करते हैं हम लोगों ने। तो हम लोग को क्या करना है, यहाँ पे सिंपल से आके एच टी एम एल का जितना भी हम लोगों ने बनाया पे कमांड दे देंगे, कॉमा लगा के कमांड देंगे, क्योंकि इस पे जब क्लिक करें तभी इस पे काम हो। तो हम लोग कमांड दे देते हैं, क्या इसका इन एच टी एम एल दे देता हूँ मैं, command in H T M L इसका कमांड दे देता हूँ मैं, कंट्रोल सी करता हूँ मैं इसे, और इसी तरीके से इसमें आके दे दूंगा मैं इन जेसन दे देता हूँ मैं, जेसन इसका नाम दे देता हूँ। और हम लोग इसे कॉल करते हैं, हम लोग इन सी एस वी में इसे नेम दे दूंगा इन सी एस वी, राइट। अब मैं बनाता हूँ इन तीनों का फंक्शंस बनाते हैं हम लोग, राइट। इन तीनों के फंक्शन बनाते हैं, तीनों के फंक्शन कहाँ बनाएंगे, यहीं पे बना देता हूँ मैं तीनों के function. Def in sorry in H T M L था, इन एच टी एम एल नाम से बनाया। और जैसे देखो इन एच टी एम एल पे जैसे सॉरी रिकॉर्डिंग हो रही है कि नहीं, ऐसी मेरी रिकॉर्डिंग हो नहीं रही थी, हो रही है। देखो इन एच टी एम एल मैंने बनाया, उसके बाद मैं बनाता हूँ format, right, format list dot pen. एक पहले हम लोग लिस्ट बना लेते हैं, राइट। लिस्ट क्या काम करेगा मैं बता रहा हूँ। एक हम लोग लिस्ट यहाँ बनाते हैं, उसमें हम लोग क्या करेंगे, इसको स्टोर करेंगे, हम लोग किस किस को हम लोगों ने चेक किया है। तो मैं यहाँ बताऊँ, मैं यहाँ पे एक लिस्ट बनाता हूँ, फॉर्मेट लिस्ट नाम से बना देता हूँ लिस्ट। इसमें हम लोग सारा अपेंड करेंगे, जिसे जिसे हम लोग क्लिक किए रहेंगे उसे अपेंड कर देंगे, यानी कि H T M L, Java, JSON और सी एस वी तीनों को। अब मैं यहाँ पे कहूँगा फॉर्मेट लिस्ट डॉट अपेंड कर दूंगा मैं। अपेंड क्या करूँगा मैं, H T M L, H T M L को क्लिक किया ना तो एच टी एम एल को अपेंड कर देंगे। और अपेंड जैसे ही एक बार क्लिक कर दिया तो फिर हमें अपेंड नहीं करना है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, in H T M L dot configure कर दूंगा मैं, स्टेट इक्वल टू मैं डिसेबल्ड कर दूंगा, right, state state equal to disabled कर दिया। अब इससे क्या होगा मैं दिखाता हूँ। उस दिखाने से पहले मैं इन तीनों को फटाफट कर देता हूँ, control V control V. In H T M L के बाद ये रहेगा इन जेसन में इसे कर देता हूँ, जेसन इन में कर देता हूँ C S V, in C S V कर देता हूँ, राइट। अब मैं क्या करता हूँ, एच टी एम एल ये था हमारा जेसन, जेसन को अपलोड कर दूंगा मैं, और यहाँ पे कर दूंगा मैं सी एस वी को अपलोड कर दूंगा। अब देखते हैं हम लोग यहाँ पे in H T M L dot configure नहीं करना है मुझे, इन इन जेसॉन डॉट कॉन्फ़िगर, और यहाँ पे मुझे करना है in C S V dot configure. मैं इसे रन करता हूँ, दिखाता हूँ मैं क्या होगा। देखो ये देखो डिसेबल्ड हो गया, ये डिसेबल्ड हो गया, डिसेबल्ड हो गया। अब हमें क्या करना है, सबमिट पे जैसे ही क्लिक करें तो हमें फाइल डायलॉग खुलना चाहिए। अभी तो देखो अभी फ़िलहाल में करेंगे तो डायरेक्ट आ जा रहा है, तो ऐसा नहीं है, मुझे सेव भी तो करना है, कहाँ पे सेव करना है। तो आते हैं हम लोग पहले एक बनाते हैं। तो पहली बात तो मैं डाउनलोड के बाद इसे कॉल नहीं करूँगा, डाउनलोड के लिए एक मैं दूसरा बनाता हूँ, राइट। तो डाउनलोड के लिए मैं बनाता हूँ कुछ और, एक और फंक्शन बनाता हूँ, उस फंक्शन का नाम मैं कुछ और दे देता हूँ, डाउनलोड नाम दे देता हूँ, राइट। उस फंक्शन का नाम डाउनलोड ही दे देता हूँ <coughs> और उस फंक्शन को यहाँ बनाता हूँ डेफ डाउनलोड बना देता हूँ, डेफ डाउनलोड नाम से बना दिया इसका मैं, क्योंकि मैं इसके अंदर अब कॉल करूँगा। अब मैं दिखाता हूँ, इसको मैं डाउनलोड को कॉल कर देता हूँ सिंपल से, डाउनलोड, डाउनलोड को कॉल कर दिया मैं, राइट। अब ये क्लिक होगा तो डाउनलोड के पास जाएगा, और उसके पहले मैं मैसेज बॉक्स को इंपोर्ट कर लेता हूँ टी के इंटर से, क्योंकि मैसेज बॉक्स हमें फाइल डायलॉग शो कराना है। From T K inter message box और फाइल डायलॉग दोनों को इंपोर्ट कर लेता हूँ। From T K inter import message box comma file dialog, दोनों को मैंने कर लिया। फाइल डायलॉग क्या करेगा, हमें डेटा मतलब कि पाथ देगा, राइट। हम लोग यहाँ पे आ गए, जैसे ही हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, मैं एक और पाथ वेरिएबल बना देता हूँ जहाँ पे हम लोग पाथ को स्टोर करेंगे, राइट। क्योंकि पाथ हमें चाहिए ना, जब डेटा हम लोग स्टोर करेंगे तो पाथ तो हमें चाहिए होगा। जैसे कि फॉर्मेट हम लोग कहाँ पे स्टोर कर रहे हैं H T M L dot H T M L dot C S V file को, उसके लिए हम लोग पाथ बनाएंगे एक। तो अब मैं करता हूँ क्या, सबसे पहले मैं क्या करूँगा, हाँ सबसे पहले मैं एक काम कर सकता हूँ, हाँ सही, एक बना देता हूँ मैं, इफ कंडीशन लगा देता हूँ, if length of, length of किसका हम लोग देखेंगे, अगर फॉर्मेट लिस्ट का लेंथ जीरो है, is not equal to zero अगर है तभी हम लोग काम करेंगे, is not equal to zero है तभी हम लोग इसमें काम करेंगे। अगर जीरो है तो भाई उसमें कुछ हम लोग क्लिक ही नहीं किए हैं तो जाने देंगे उसे। हम लोग इसमें का, काम क्या करेंगे, पाथ इक्वल टू हम लोग क्या करेंगे, अब देखो हम लोग पाथ हम लोग यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं तो पाथ हम लोग ग्लोबली दे देते हैं, क्योंकि पाथ को हम लोग मॉडिफाई करेंगे, पाथ को हम लोग ग्लोबल बना देते हैं, sorry global equal to path, जो भी मॉडिफाई करेंगे ग्लोबली मॉडिफाइड होगा इसमें। पाथ इक्वल टू मैं क्या करता हूँ, file dialog, file dialog dot मैं क्या करता हूँ, ask directory, ask directory, right. अब मैं दिखाता हूँ ये प्रिंट क्या करेगा, प्रिंट मैं कर देता हूँ क्या, पाथ। अब मैं इसे रन करता हूँ, थोड़ा सा दिखाता हूँ मैं। अब देखो मैं ऐसे ही सबमिट किया तो ये क्या आ रहा है, सॉरी किस पे कहाँ गया, ये आया क्यों नहीं, file dialog dot ask download पे मैंने ये किया कमांड सबमिट, सॉरी सबमिट पे दिया था ना मैं कमांड, सबमिट पे क्लिक किया, ये डाउनलोड को कॉल नहीं कर रहा है, क्यों नहीं कर रहा है? अच्छा हाँ, मैं उस पर क्लिक ही नहीं किया हूँ ना, देखो जब क्लिक ही नहीं किया हूँ तो कुछ काम ही नहीं कर रहा है। अब मैं इस पर देखो क्लिक किया हूँ तो आ गया फाइल डाला। अभी मैं अगर चूज़ करता हूँ मुझे इसमें अपलोड करना है तो देखो ये क्या करेगा, ये सिंपल से नीचे मुझे उसका पाथ प्रिंट कर देगा। तो मुझे पाथ तो मिल गया। अब अब मैं इसी पाथ के भरोसे स्टोर करूँगा। तो देखो पाथ मेरे पास आ चुका है, यानी पाथ के पाथ वेरिएबल में पाथ हमारे पास है। और अगर जैसे एल्स हो तो मैं इसे पास कर दूं, एल्स हो तो मैं कुछ ना करूं, बस सिंपल से पास कर दूं, राइट। तो हमारा इतना डेटा हो चुका है। अब हमें जब इतना मिल जाएगा, पाथ मिल जाएगा, तो हम लोग सिंपल से यहाँ पे स्क्रैप को कॉल कर देंगे, स्क्रैप को कॉल कर देंगे, राइट। स्क्रैप को हम लोगों ने कॉल कर दिया और इसके बाद जब स्क्रैप को अब ये कॉल करेगा, अब स्क्रैप सिंपल से जाएगा कहाँ पे, यहाँ ऊपर जाएगा और स्क्रैप ऊपर जाके सारा का सारा डेटा आ, मतलब कि स्क्रैप करेगा। उसके बाद डेटा को हमारा नोटिफाई भी कर देगा, सब कुछ करेगा काम स्क्रैप हमारा। अब हम लोग क्या करेंगे, फॉर्मेट लिस्ट, यानी कि जो हमारा फॉर्मेट लिस्ट हम लोग बनाए हैं जिसमें हम लोग H T M L C S S सब कुछ रखे हैं, यानी कि स्क्रैप जब कॉल किया तो जब स्क्रैप यहाँ तक आ जाएगा पूरा ख़त्म कर लेगा, ठीक है, पूरा ख़त्म कर लेगा। सेव करने के बाद अभी हम लोग सेव का बनाएंगे, उसके बाद जब यहाँ पे आएगा तो हम लोग इसको क्या करेंगे, क्लियर कर देंगे, क्लियर कर देंगे यानी फिर से जीरो हो जाएगा, राइट। अब हम लोग को क्या करना होगा, अब हम लोग को इन एच टी एम एल का जो है, in H T M L, in JSON, in in H T M L dot configure, इसका स्टेट हम लोग को नॉर्मल करना पड़ेगा, क्योंकि एक बार जब हम लोग जब हमारा स्टोर हो गया उसके बाद हमें नॉर्मल फिर से करना है, तो हम लोग इसे नॉर्मल करते हैं। नॉर्मल कंट्रोल सी में करता हूँ, फटाफट कंट्रोल वी वी कर देता हूँ मैं। इन एच टी एम एल के बाद में करता हूँ मैं इसे इन जेसन इन सी एस वी कर देता हूँ मैं, राइट। हमारा ये नॉर्मल हो जाएगा एक बार जब इतना हो जाएगा। तो मैं दिखाता हूँ मैं क्या करना है। हमारे पास पाथ आ चुका है, अब बस हमें डेटा को स्टोर करना है, राइट। पाथ भी आ चुका है, सब कुछ आ चुका है, अब हमें डेटा फटाक से स्टोर करना है। तो डेटा को मतलब कि सेव करना है हमें, किस फॉर्मेट में सेव करना है डेटा, अब ये डिपेंड करेगा हम लोगों को, हम लोग कैसे डेटा को सेव करते हैं। मैं वैसे पेंडा का यूज़ करूँगा, पैंडास लाइब्रेरी है, इसीलिए मैंने पेंडा जो है कि वो कराया था, इंपोर्ट कराया था, इंस्टॉल कराया था पिप से। <clears throat> पिप से नहीं, हम लोग ऐसे किए थे। अब आता हूँ मैं सिंपल से यहाँ पे पांडा का यूज़ करता हूँ। पैंडास काफ़ी अच्छी लाइब्रेरी है, तो देखो मैं यहाँ पे पैंडास यूज़ करता हूँ कैसे। तो यहाँ पे एक बनाते हैं फंक्शन, पहले डेटा फ्रेम बनाते हैं, डी एफ इक्वल टू, मैं यहाँ पे पैंडास को इंपोर्ट किया हूँ कि नहीं, अभी मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ। इंपोर्ट, सॉरी ये कंपाइल लिख रहा है, import pandas as P D, मैं पी डी नाम से उसे इंपोर्ट करना चाहता हूँ, तो मैंने उसे मॉडिफाई कर दिया है बस। तो मैं यहाँ पे P D dot data frame में लिख देता हूँ, डेटा फ्रेम। अब देखो अब इसमें काम क्या होगा, इसमें का थोड़ा काम लेंदी होगा। मैं एक लिस्ट बनाऊंगा पहले, ठीक। लिस्ट के अंदर मैं क्या करूँगा, जिप का यूज़ करूँगा, जिप। अभी मैं बताता हूँ जिप क्या करेगा। अब ये जिप क्या करेगा पता है, ये जितने भी हम लोग यहाँ पे बारह तेरह एट्रीब्यूट हैं, इसके जितने भी लिस्ट बनाए हैं ना, जैसे कि ये है, आ, कंट्री है, टोटल है, सबको तो अलग अलग लिस्ट में रखा है ना। वो क्या करेगा, जिप सारे के सारे में से इसका जीरो, इसका जीरो, इसका जीरो, इसका जीरो, सबको निकाल के एक लिस्ट में कर देगा। फिर इसका वन, इसका वन, इसका वन इंडेक्स, इसका वन इंडेक्स, सारे के सारे पहले इंडेक्स को निकाल के एक लिस्ट में कर देगा, यानी कि लिस्ट में कन्वर्ट कर देगा सबको एकदम बाकायदा से। इसीलिए मैंने यहाँ पे सारे अलग अलग लिस्ट में रखे थे। ये जिप क्या काम करेगा, सब में से पहले सब में से जीरो इंडेक्स को उठाएगा, एक लिस्ट में कन्वर्ट कर देगा, फिर सबको उठाएगा, एक लिस्ट में कन्वर्ट कर देगा, फिर टू को उठाएगा, एक लिस्ट में कन्वर्ट कर देगा, यानी कि सबको एक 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 उठा के सबको एक लिस्ट में कन्वर्ट कर देगा। इसीलिए हम लोग इसका यूज़ किए हैं। तो यहाँ पे देखते हैं कैसे हम लोग इसे यूज़ करेंगे। तो जिप हो गया हमारा। अब हमें इसमें सिंपल से बस क्या डालना है, यहाँ हमें डालना है पूरा का पूरा ये डेटा जो हमारे पास है, कंट्री है, ये रहा। इन सारों को मैं कॉपी करता हूँ और वहाँ ले जाकर पेस्ट कर दूंगा सिंपल से, कंट्रोल सी। यही सब डेटा है, इन्हीं सबको तो हमें एक्सट्रैक्ट करना है। इन सब डेटा का जीरो जीरो इंडेक्स लेगा और सिंपल से उन सबको मर्ज करेगा। तो मैं यहाँ आके कंट्रोल we कर दिया। अब मैं कॉमा दे देता हूँ, फिर जाता हूँ यहाँ पे और जो बचा उनको भी कर लेता हूँ। तो मैं किया ये किया, राइट, इस तरीके से मैंने इसे भी कर लिया, कंट्रोल सी किया और मैं आके सिंपल से यहाँ पे कंट्रोल we कर देता हूँ, कंट्रोल we कर देता हूँ। अब मैं ये थोड़ा कुछ ज़्यादा बड़ा हो चुका है तो मैं अभी इसे क्या करता हूँ, नीचे कर देता हूँ, राइट। अब मैं इसे नीचे कर दिया, तो कुछ ज़्यादा ही कर दिया मैंने। तो मैं एक काम करता हूँ, थोड़ा और दूर ले जाता हूँ, ये यहाँ से करता हूँ, राइट, यहाँ से कर दिया। अब मैं थोड़ा सा देख लेता हूँ सब एकदम मतलब कि राइट पोजीशंस पे हैं कि नहीं। तो पहला है कंट्री लिस्ट हमारा सही है, टोटल केसेस सही है, न्यू केसेस, न्यू केसेस भी सही है हमारा, टोटल डेथ है, फिर टोटल डेथ है सही है, न्यू डेथ्स हैं सही है, टोटल रिकवर्ड भी सही है, एक्टिव केसेस सही हैं, सीरियस सही है। फिर उसके बाद टोटल पर मिलियन, टोटल पर मिलियन डेथ है, टोटल टेस्ट है हमारे, फिर टोटल, अ, टेस्ट पर मिलियन है, राइट। अब इसके बाद हमें बस देना होगा कॉलम। कॉलम क्या देना होगा हमें, जो हम लोगों ने हेडर्स बनाया है। हेडर्स क्या बनाया हम लोगों ने, मैं अभी दिखाता हूँ। C O L U M N S columns equals to हम देंगे क्या, ये रहा हमारा हेडर्स जो हम लोगों ने हेडर्स बनाया है, जो हमारा ऊपर इंडेक्स का नाम काम करेगा। तो मैं यहाँ पे बना दूंगा क्या, हेडर्स दे दूंगा, राइट, हेडर्स दे दिया। अब हमारा एकदम काम हो चुका है।
तो अब हम लोग को बस सिंपल से यहाँ पे क्या करना है, कन्वर्ट करने के लिए मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ, S O R equals to ले लेता हूँ मैं D F dot sort value. अब मुझे सॉर्ट करना है, राइट। सॉर्ट करूँगा मैं किस बेस पे, जो हमारा टोटल केसेस हैं उस बेस पे। सॉर्ट वैल्यू करूँगा मैं total, total underscore C S E S cases. देखो मैंने इसका जो इंडेक्स दिया मैंने उसी के भरोसे मैं कर रहा हूँ। टोटल केसेस, देखो टोटल केसेस ना इसी के भरोसे मैं सॉर्ट कर रहा हूँ, ये ऑटोमेटिक सॉर्ट कर देगा। अब मुझे क्या करना है, असेंडिंग, राइट, ये असेंडिंग और डिसेंडिंग में रहेगा। असेंडिंग इक्वल टू मैं कर दूंगा फॉल्स, फॉल्स, फॉल्स कर दूंगा, राइट। ये हमारा अब सॉर्टेड हो चुका है। अब बस मुझे अब स्टोर करना है डेटा फटाफट। अब मैं एक चलाता हूँ, जैसे कि तीन डेटा, इसीलिए हम लोग जो फॉर्मेट लिस्ट बनाए अब उसका यूज़ करेंगे। फॉर I, मैं यहाँ पे के वैल्यू ले लेता हूँ, फॉर के इन मैं क्या करता हूँ फॉर्मेट लिस्ट कर देता हूँ, क्योंकि इसी के अंदर हमारा एच टी एम एल है, सी एस एस है, जावा जेसन है, तीनों की तीनों फाइल है। अब मैं करता हूँ इफ़, अगर के है, अगर if K is equal to H T M L आता है, राइट, अगर के में एच टी एम एल है तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपल से अगर के में एच टी एम एल आ रहा है हमारा, तो हम लोग यहाँ पे आएंगे, सिंपल से पाथ टू एक बनाएंगे, पाथ टू नाम से वेरिएबल, और यहाँ पे क्या करेंगे, ये करली ब्रेसेस लगाएंगे। पहले तो हम लोग स्ट्रिंग बना देंगे, स्ट्रिंग में करली ब्रेसेस लगाएंगे और यहाँ पे स्लैश लगा देंगे पाथ के लिए। और मैं यहाँ पे सेव करना चाहता हूँ ऑल डेटा से, all data dot H T M L, all data dot H T M L, और मैं यहाँ पे सिंपल से आके लिख दूंगा डॉट फॉर्मेट, फॉर्मेट में क्या लिख देंगे, पाथ, वही जो हम लोगों ने पाथ बनाया है। तो ऐसे हमारा काम होगा। और यहाँ पे अब ये हमारा हो चुका है, यानी कि हमें पाथ बन चुका है ये हमारा एकदम अच्छे से, जहाँ पे हमें स्टोर करना है। ये सिंपल से क्या किया, पाथ जो पाथ है हमारे पास, ये हमारा डायरेक्टरी जो दे रहा था वो है, और इस डेटा से हमें सेव करना है। तो मैं यहाँ पे आऊँगा, बस सिंपल से लिख दूंगा S O R dot to C S V कर दूंगा, टू सी एस वी करूँगा, H T M L C S S, देखो टू एच टी एम एल मुझे करना है, टू एच टी एम एल मैंने कर दिया। अब ये क्या करेगा, टू एच टी एम एल में कन्वर्ट कर देगा सिंपल से। तो इस तरीके से हमारा ये बन चुका है। तो मैं यहाँ पे पाथ दिया, अब मुझे यहाँ पे सिंपल से क्या करना है, मैं यहाँ पे करूँगा सिंपल से आर लिख दूंगा। आर हम लोग किस लिए देंगे, क्योंकि हमारा जो पाथ है उसे रीड करना पड़ेगा। आर हम लोग देते हैं वो रीड करने के लिए। मैं यहाँ पे सिंपल से लिख दूंगा डॉट फॉर्मेट और यहाँ पे लिख दूंगा पाथ टू, जिसमें हम लोगों ने एक्चुअल पाथ रखा है पूरा बनाने के बाद। ये रहा पाथ टू का पाथ, ये हमारा हो गया। अब हमारा काम ख़त्म ही है समझो, बस दो लाइन, ऐसा कि तीन तीन छः लाइन और है, बस छः लाइन हो रहा है। अब मैं इसे कॉपी कर लिया फटाक से, इसीलिए अब मैं इसे जेसन कर देता हूँ। जेसन है अगर तो, तो मैं यहाँ पे डॉट फॉर्मेट कर देता हूँ जेसन में, जेसन में कर देता हूँ, राइट। अब मैं इसी तरीके से यहाँ पे टू जेसन कर देता हूँ, टू जेसन, और यहाँ पे करता हूँ मैं C S V, C S V, और इसी तरीके से मैं आके यहाँ पे कर देता हूँ सी एस वी, और यहाँ भी मैं कन्वर्ट कर देता हूँ इसे सी एस वी। अब ये हमारा पूरा काम एकदम परफेक्ट हो चुका है। अब हम लोग आएंगे, बस एक काम करेंगे यहाँ पे मैसेज बॉक्स, अगर हमारा सेव हो गया डेटा तो if length of format list, format list में अगर डेटा है तभी हम लोग जाएंगे, format list is not is equal to zero है तो हम लोग यहाँ पे एक मैसेज बॉक्स दे देंगे, क्योंकि अब तक तो हमारा सेव हो चुका होगा। मैसेज बॉक्स देंगे, sorry message M E double S, message box dot show info दे देंगे। सो इन्फो क्या देंगे, पहला आर्गुमेंट रहेगा नोटिफिकेशन है भाई हमारा, ये नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन है पहला हमारा ये, राइट। उसके बाद मैं यहाँ पे दूंगा नोटिफिकेशन, उसके बाद दूंगा मैं corona data is, corona record is saved. अब मैं यहाँ पे इसका पाथ सिंपल से दे दूंगा डॉट फॉर्मेट, क्योंकि पाथ पता चले आदमी को कहाँ स्टोर किया है। डॉट फॉर्मेट कर दूंगा मैं, क्या डॉट फॉर्मेट करूँगा मैं, यहाँ पे पाथ कर दूंगा मैं, राइट, पाथ पे स्टोर हो रहा है। और मैं यहाँ सिंपल से इसका पेरेंट कर दूंगा, पेरेंट कर दूंगा मैं रूट को, राइट। अब ये हमारा देखो पूरा का पूरा एकदम परफेक्ट बन चुका है। अब मैं दिखाना चाहूँगा, उसके पहले मैं चाहता हूँ कि मैं इसे डिलीट कर दूँ, इन तीनों डेटा को, इन तीनों को मैं डिलीट कर देता हूँ। डिलीट, मैं ट्राई अगेन करता हूँ, ओपन किया हूँ क्या इसे मैं, इसे मैं अभी क्लोज कर देता हूँ और ट्राई अगेन। और देखो ये डिलीट हो चुका है। अब मैं आता हूँ अपने डेटा पे जो हम लोगों ने बनाया है, ये रहा। अब मैं चाहता हूँ यहाँ पे ये पहली बात तो यूएसए का दे, उसके बाद ये एच टी एम एल में स्टोर करें, बस जेसन में भी कर दें, बस H T M L JSON में करें अभी। तो देखो ये पाथ तो मांग लिया, मैं चाहता हूँ हाँ सही क्यू आर में स्टोर कर दिया। देखो डेस्कटॉप पे क्यू आर है, क्यू आर में मैं पहले शायद रखा हूँ, मैं उसे डिलीट कर देता हूँ, नहीं है क्यू आर में। चलो अब मैं क्यू आर में इसे सेव कराना चाहता हूँ। देखो ये सेव करता है, सेलेक्ट कर दिया। अब देखो ये सेव कर रहा है कि नहीं। पहले तो नोटिफिकेशन आ गया हमारे पास यूएसए का, सही है, और ये कोरोना यानी कि सेव हो चुका है, यानी कि ये हमारा अब सेव हो चुका है। देखते हैं हम लोग सेव कहाँ पे हुआ है। सेव क्यू आर वन, देखो इसमें जेसन और एच टी एम एल दोनों, एच टी एम एल का आप खोलेंगे, देखो एच टी एम एल का फॉर्मेट आ गया है, राइट। तो हमारा ये प्रोजेक्ट बन चुका है। और इसी तरीके से हम लोग चाहें तो इसमें तीन का तीनों भी कर सकते हैं, तीनों को हम लोग भी कर सकते हैं। देखो ये सारे के सारे वो हो गए, H T M L, C script and JSON और सी एस वी तीनों मैं करना चाहता हूँ। और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ चाइना, अब देखो मैं करता हूँ इसे सिंपल से, और मैं चाहता हूँ इसी में हो जाए, तो अब देखो उसी को अपडेट कर देगा। फाइल का नेम सेव दिए, देखो आ गया ये। तो ये हमारा हो चुका है एकदम परफेक्ट। देखो चाइना का आ रहा है ये बढ़िया से, इसे मैं ओके कर दिया और ये हो गया। अब देखो ये हमारा शो कर रहा है एकदम बढ़िया से। तो हमारा ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हुआ। अब नेक्स्ट वीडियो में किसी और प्रोजेक्ट के साथ मिलेंगे। Okay, thank you.